सरकारी नोक्रियों में फर्जी वाड़े के किस्से अक्सर सामने आते हैं न्यायाले के आदेश पर कारवाई भी होती है लेकिन उसके बावजूद भी सरकारी नोक्रियों में फर्जी वाड़ा रुकने का नाम नहीं लेता ताजा मामला पानीपत के खादे एवं आपूर्ती विभाग से जुड़ा हुआ है जिसमें RTI एक्टिविस्ट ने जुला मुख्याले में लेखा विभाग में दस्मी के फरजी प्रमान पत्र के आधार पर नोकरी पाने वाले शक्स का नाम उजागर किया है लेकिन विभाग के अधिकारी इस पर लीपा पोती कर जवाब दे रहे हैं वहीं RTI एक्टिविस्ट ने सरकार से मांग की है कि 2013 में हुई 89 कलर की भरती को रद कर जांच की जाए और दोशी पाए जाने वाले लोगों के खिलाफ रिकवरी के साथ साथ एफायार दर्ज की जाए गौर तरफ है कि आए दिन सरकारी भरतियों में घोटाले सामने आते रहते हैं विभिन सरकारों और न्यायलों की सक्रियता के बावजूद भी इस तरह के फर्जी वाड़े रुकने का नाम नहीं ले रहे सरकारी नोकरी की चाहा रखने वाले और दलाल मिलकर फिर से नए तरीके ढून कर सक्षम लोगों को मिलने वाली सरकारी नोकरियों पर हाथ साफ कर जाते हैं ताजा मामला पानीपत के एक RTI एक्टिविस्ट ने उजागर किया है RTI activist यश्पाल मलिक ने RTI से मिली जानकारी की आधार पर बताया कि 2013 में हुड़ा सरकार ने 89 क्लरक्स खाद्य आपूर्ति विभाग में न्युक्त के थे पानिपत खादे एवं आपूरती विभाग में नियुक्त राजवीर नामक वेक्ती ने दस्वी के फरजी प्रमान पत्र के आधार पर ये नोकरी हासिल की है शिक्षा विभाग द्वारा दी गई सूषना ने इस बात पर महड लगाई है कि इस तरह का कोई प्रमान पत्र ऐसे प्रारूप में नहीं जारी किया गया है और राज्य खादे एवं आपूरती विभाग को भी संबंध में सूचित किया गया है वहीं फर्जी प्रमान पत्र से नोकरी हासिल करने वाले राजवीर इस समय खादे एवं आपूरती विभाग के जिला कार्याले में अकाउंट का काम देख रहे हैं वहीं आर्टियाई एक्टिविस्ट ने मांग की है कि इस तरह फर्जी तरीके से नोकरी पाने वाले के हाथ में सरकारी खाते का लेंदेन कैसे दिया जा सकता है उन द्वारा ये भी मांग की गई है कि विभाग उसे टर्मिनेट कर अब तक दिये गए बेतन की रिकवरी करें और साथ में नोकरी पाने वाले फर्जी वाड़े की एफ़ायार दर्ज करें उन्होंने मुखे मंत्री से ये भी मांग की कि 2013 में हुई इस भर्ती को रद कर इसकी उच्चस्तरिय जाच कराकर भर्ती में हुई धांदली में शामिल लोगों और इस फर्जी वाड़े में शामिल उनके सही योगियों पर धोखा धड़ी का मामला दर्ज करते हुए कारवा इस सम्मध में तो कोई जान करें अभी है इस सम्मध में मुझे अभी कोई जान करें है इस सम्मध में मुझे अभी कोई जान करें है इस सम्मध में मुझे अभी कोई जान करें है इस सम्मध में मुझे अभी कोई जान करें है इस तो सारी मतलव यहां पर इंस्पेक्टर भी सब्सक्राइब है राजवीर अकांट ब्रांच कारिया गता है तो सिनारिटे एक्विस्ट ने किसका है यह फर्जी जो दस्मी सेटिपिकेट है उसके अदाथ पर इसको नुकरी मिली और प्रमाट है यह तो देखो राज्या सरकार का है और मेरे पास तो ऐसा कोई इंफर्मेश अगर अगर आपको इस अंजान में मामला तो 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 जब आएगी तब उसके देखा जाएगा जो नियम बने हो है उसके इंसार करवाई करें निमान सार करवाई करें अगर प्रमाट है अमना एक आटिया में सुचना मंगी थी 89 कल्रक 2013 सरकार द्वारा बरती किये गए जिसमें पूर्ट सप्लाई के 89 आदमी आए थे जिन मेंसे राजबीर से की अमना आटिया में सको ने पर सुचना मंगी थी सुचना मांगने बाए उसकी खाड़न और पूर्टी भी भाग द्वारा मारको सुचना दी गई सुचना में उसकी जो दस्मी की मारक सीट है वह फरजी पाई गई क्योंकि उसका जन्नम होया बैतर में और एडमीशन होया थातर में सतासी में पास आउट हो गया रिजल्ट है उसका दो जारेक में क्योंकि यह सारी सारी बोकस बनी होई है क्योंकि राजबीर सिंग का में अकाउंट परांच में लगया है जहां पर गोवर्मिट के सिद्धे पैसे का लेंड देन है इसको जो जब एक आदमी को दस्मी की भी दस्मी का भी पूरा ग्यान नहीं तो वो गोवर्मिट के पैसे को कैसे सम्वाल कर रखेगा क्योंकि इस अधिकार के को टाले खोलने के लिए हमना यह मुहिम चलाई होई है ताकि जो जिन जो एक्शुल मैं इस इस अधिकार इस पद के अगदार है उनको यह पद मिलना चीए ना कि इस तरह के फर्जी वाडे को पर जी तरीके से बढ़ती हो यह लोगों को क्योंकि मारी मुसरकार से यह मांग कर है क्या जाए जो जो लोग लिगल पाए जाए या जो जो इस साजी समया पाई परती करने उनके खिलाब करवाई की जाए यह फराड है फराड को लेकर करके इस ख्राब किस तरह करवाई department को करनी जब चलेकर लगा दो इसकी recovery होने चाहिए उनको जाए है जु जो बतोर सही होगी काम करें जिसने इसकी पुलीफ वेरिफिकेशन कराई या जिसने कुछ को करया है जो जो भी आदमी सामिल हो उसको 120 बीम बंद किया जाए क्योंकि ये इसके सारह ही एक बड़ा स्केंडल पकड़ा जाएगा ये वी से लिए राज्या सरकार से मांग पत्र ब वो भी हर्याना सरकार की affordable housing योजना के साथ जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की free parking, EDC, IDC free, club charges free और maintenance free और कोई hidden charges भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुग करें